अगर आप सिविल सर्विस एस्पिरेंट हैं तो इस इमेज को आप बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे, पहचानते होंगे। ये क्या है? ये है आपकी रणभूमि और इस रणभूमि में आप में से कई सारे स्टूडेंट्स पहले गए होंगे। हो सकता है किसी को जीत मिली होगी, किसी को हार मिली होगी, लेकिन अब से हम हारेंगे नहीं। तो हमको हमारी सोच में बदलाव करना होगा। तो वो सोच क्या है? अगर हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा, और अभी नहीं करेंगे तो कब करेंगे? ये बात समझ में आई? तो आपको पहली सोच ये रखनी है कि मैं नहीं करूंगा तो कौन करेगा, और दूसरी बात ये समझनी है कि अभी नहीं तो कब मैं करूंगा या करूंगी समथिंग। ठीक है, ये बात समझ में आई। दूसरी सोच आपको बदलनी, आपने वो फेमस और पुराना डायलॉग तो सुना ही होगा कि कल कभी नहीं आता, वो डायलॉग भूल जाइए भाई। आपको बिलीव करना है कि आज यानी कि राइट now अभी कभी लौट के नहीं आएगा। आज कभी लौट के आता है कि हमेशा वो एवरी सेकंड वो गतिमान है, वो चल रही है। तो आज कभी लौट के नहीं आता, कल तो हम बना लेंगे, यदि आज पर काम करेंगे तो कल बन ही जाएगा। ये बात ध्यान रखना है। अब जब हम चलते हैं अपने लाइक एस्पिरेशन को लेकर, अपनी आशाओं को लेकर, अपने गोल की ओर, अपने लक्ष्य की ओर, तब हमको बहुत सारी रुकावटें आती हैं। इन रुकावटों से हमको लड़ना सीखना होगा और हमको थोड़ी जिद करनी पड़ेगी। तो वो जिद क्या है आपको याद रखनी है कि खुल जाएंगे सभी रास्ते तो रुकावटों से लड़ तो सही, खुल जाएंगे सभी रास्ते तो रुकावटों से लड़ तो सही, सब हासिल होगा तो अपनी जिद पर अड़ तो सही। तो ये बातें आपको याद रखनी है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेयर सेशन, जिसमें कि हम सितंबर लास्ट वीक यानी कि 25 से लेके 30 सितंबर तक के करंट अफेयर को कवर करेंगे, जिनका संबंध environment and science and technology के साथ है। और हमको पता होगा, जैसे कि पहले भी हम सेशन में कवर किए हैं कि हम environment science and technology के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को कवर करते हैं, जो आपके डायनामिक प्लस स्टैटिक दोनों नेचर का होता है। और यहाँ पे हम शामिल कर रहे हैं बहुत सारे ऐसे चीज़ों को जो आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल होगा, जहां पे आपको ट्रिक्स, एमसीक्यूज, इंपॉर्टेंट फैक्ट और मोटिवेशन चीज़ें आपके लिए हम लेकर आ रहे हैं करंट अफेयर के साथ ही साथ ही बहुत ही रेलेवेंट कंटेंट, एग्जाम में स्पेसिफिक कंटेंट और ऐसे कंटेंट जो आपको डायरेक्टली हो इनडायरेक्टली हो डेफिनेटली एग्जाम में हेल्प पहुंचाएगा। अब हम बात करते हैं सितंबर लास्ट वीक में साइंस टेक और एनवायरनमेंट से रिलेटेड कौन से ऐसे महत्वपूर्ण current affairs थे। तो सबसे पहले आज का कंटेंट देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु हथियार निशस्त्रीकरण दिवस, international day for the total elimination of nuclear weapon. आप सोच रहे होंगे ये कौन सा डे है भाई?
भाई ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है जो प्रीवियस ईयर में यूपीएससी का एक्चुअल क्वेश्चन था, ठीक है, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट डे हम कवर करेंगे। उसके बाद देखेंगे भारत का फिफ्टी फोर्थ नंबर का टाइगर रिजर्व, चौवनवें नंबर का टाइगर रिजर्व। उसके बाद लास्ट में देखेंगे हम राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम, और इसके कुछ लक्ष्य संशोधित किए गए हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, जो कि आपके एनवायरनमेंट से रिलेटेड है और बेहद इंपॉर्टेंट है। तो ये सभी बातें आज के कंटेंट में हम कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर में। तो सबसे पहले आप याद रखिएगा कि जब हम परमाणु निशस्त्रीकरण की बात करते हैं, डिसआर्मामेंट की बात करते हैं या टोटल एलिमिनेशन की बात करते हैं, तो आप सभी को पता होगा कि जब यूएसए और जापान के बीच में वॉर हुआ था, वर्ल्ड वॉर की जब हो रही थी, तो वर्ल्ड वॉर का जो अंतिम फिनिशिंग पॉइंट वो था कि जापान के दो-, जापान पर यूएसए के द्वारा क्या है, न्यूक्लियर अटैक कर दिया गया। तो वो न्यूक्लियर अटैक में दो इंपॉर्टेंट बम यूज किया गया था, लिटिल बॉय और फैटमैन। तो उसका एक्चुअल इमेज आप देख पा रहे हैं। और उसके बाद न्यूक्लियर बम गिराया गया था 6 अगस्त और 9 अगस्त को। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में खलबली सी मच गई और उस समय आधिकारिक तौर पे यह कहा गया कि ये न्यूक्लियर वेपन बहुत ही डेंजरस होगा, भले उसे हम खाना पूर्ति कहें या कुछ भी कहें। अल्टीमेटली एक इनिशिएटिव लिया गया था कि हम न्यूक्लियर वेपन को फ्यूचर में समाप्त करेंगे, उसे बढ़ने नहीं देंगे। हालांकि वो बिल्कुल भी लागू नहीं हो पा रहा, आप जान रहे हैं। आए दिन हम ईरान की बात करते हैं, नॉर्थ कोरिया की बात करते हैं, भारत ने भी पोखरण 1-2 के आधार पर फाइनली क्या है अपना न्यूक्लियर बम बनाया। अल्टीमेटली ये सब जो डे था, ये खाना पूर्ति कहें या कुछ भी कहें, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में ये इनिशिएटिव लिया गया था। और फाइनली हम देखते हैं कि इस डे को 2013 से सेलिब्रेट किया जा रहा है, 26 सितंबर। 26 सितंबर को क्या है ये दिवस मनाया जा रहा है। यूनाइटेड नेशन के द्वारा क्या है ये इनिशिएटिव लिया गया था। एवरी डे हम देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय, एवरी ईयर देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय परमाणु हथियार निशस्त्रीकरण दिवस, ठीक है, जिसमें कि हमको ये इसका उद्देश्य रखा गया कि परमाणु हथियारों को पूर्ण रूप से समाप्त करने के लिए, और खासकर कोई भी डे जब हम मनाते हैं तो अवेयरनेस के लिए मनाते हैं कि परमाणु हथियार मानवता के लिए बहुत ही क्या है नुकसानदायक है, घातक है, और इसे समाप्त करने के प्रति क्या है वैश्विक समुदाय में, ग्लोबल कम्युनिटी में हम ऐसा एक जागरूकता पैदा करेंगे। बाकी देशों पर हम क्या करेंगे, ज़्यादा प्रेशर इंपोज करेंगे, क्योंकि पावरफुल कंट्री ये बात मानते नहीं है, ठीक है। खैर जोक्स अपार्ट, यहाँ पे बात समझ रहे हैं कि यहाँ पे आपको इनिशिएटिव लिया गया था यूनाइटेड नेशन के द्वारा। कौन सा डे मनाते हैं तो 26 सितंबर को मनाते हैं, ये बात याद रखिएगा। और ये जो प्रस्ताव है 1946 को पारित किया गया था, यानी कि न्यूक्लियर अटैक की जस्ट अगले दिन, अगले साल, ठीक है। तो यहाँ पे 1945 को 6 अगस्त 9 अगस्त को जो है आपका हिरोशिमा नागासाकी पर क्या बम गिराया गया था। उसके बाद देखते हैं कि 46 में इसका प्रस्ताव पारित किया गया। फिर उसके बाद 1958 में थोड़ा और चीज़ें आगे बढ़ी, है ना, उसको समर्थन किया गया यूनाइटेड नेशन के द्वारा। और 1978 में ये प्रस्ताव फाइनली पूरी तरह से कहा गया यूनाइटेड नेशन के द्वारा कि हम फाइनली यहाँ पे ये डिसआर्मामेंट या निशस्त्रीकरण की दिशा में पूर्ण परमाणु निशस्त्रीकरण का हमारा उद्देश्य को हम पूरा करेंगे और उसके लेके काम किए जाते हैं। इसके बाद बहुत सारे ऐसे एजेंसीज बने, हम मैं उसके प्रीवियस टू प्रीवियस सेशन में इसको डिस्कस कर भी चुका था, आप चाहें तो उस वीडियो को देख लीजिएगा कि अलग-अलग न्यूक्लियर ऐसे संधियां हैं, ऐसे न्यूट्रल न्यूक्लियर वेपन के लिए ट्रीटीज़ हैं, ठीक है। वो ट्रीटी या संधियां या जो कानून है उसको पालन करना पड़ता है, अदरवाइज बहुत सारे ऐसे बंधन आ जाते हैं, बहुत सारे प्रतिबंध लग जाते हैं, ठीक। ये बातें सभी को याद रहनी चाहिए। ये 26 दिसंबर सितंबर एकमात्र ऐसा इंपॉर्टेंट कंटेंट है इस स्लाइड में, और बाकी आपको ये जान ही, ये मालूम ही होगा कि लिटिल बॉय और फैट मैन है ना, ये दो ऐसे बॉम्ब थे, एक को 6 अगस्त को, दूसरे को 9 अगस्त में गिराया गया था, हिरोशिमा और दूसरा नागासाकी वाली जगह पे। और उसका एक भयावह लेवल पे ह्यूमन मानव इतिहास का सबसे भयंकर युद्ध जो है आपका न्यूक्लियर अटैक वही हुआ था। लाखों लोग क्या है उसमें चपेट में आ गए थे। और सबसे बड़ी दुखदायक बात ये थी कि उसका नेगेटिव एस्पेक्ट या नेगेटिव इम्पैक्ट वहाँ के लोगों के द्वारा अभी तक भुगता जा रहा है, क्योंकि वहाँ के लोगों का जो जेनेटिक स्ट्रक्चर है वो पूरी तरह से मॉडिफाई हो गया है। तो अगला जनरेशन या अगला ब्रीड जब भी पैदा होती है तो वो विकृति वाले पैदा होते हैं, ठीक है। तो ये बातें ध्यान रखना है कि ये 26 सितंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ें, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा न्यूज़ आप सभी के लिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब तक आप पढ़ते थे 53 नंबर का टाइगर रिजर्व, ठीक है, तिरपनवा नंबर का टाइगर रिजर्व हम पढ़ते थे। अब क्या है, चौवनवे नंबर का भी टाइगर रिजर्व की एंट्री हो गई है। आप सोच रहे हैं ये कहाँ हुआ, तो जल्दी से बिना क्यूरियोसिटी किए आपको मैं बता देता हूँ, ये हुआ है उत्तर प्रदेश में। तो प्लस वन ऐसा कर लेंगे फ्रेंड्स, और उसके बाद क्या हो जाएगा, ये टोटल 54 हो जाएगा। देखिए उत्तर प्रदेश में टोटल 3 टाइगर रिजर्व थे, अब चौथा टाइगर रिजर्व बन गया उत्तर प्रदेश का। पहला आप देखते हैं यहाँ पे दुधवा टाइगर रिजर्व, फिर पीलीभीत टाइगर रिजर्व, फिर अमनगढ़ टाइगर रिजर्व, ठीक है। उसके बाद जो चौथे नंबर के टाइगर रिजर्व की एंट्री हुई, एक इंटरेस्टिंग सी बातें भी बताऊंगा इसमें, एक ऐसा टाइगर रिजर्व जहां पे कोई भी टाइगर नहीं मिलता। आप सोच के हैरान हो जाओगे, भाई जब टाइगर ही नहीं मिलता तो उसे टाइगर रिजर्व क्यों बनाए? तो एक्चुअल में NTCA, national tiger conservation authority का ये मानना है कि ये जो अगला हमारा टाइगर रिजर्व बना है, जिसका नाम अगर मैं बताऊं तो ये है आपका Ranipur wild life sanctuary. Ranipur wild life sanctuary actual में क्या है, टाइगर के मूवमेंट यानी कि एक कॉरिडोर का काम करता है, यानी दो अलग-अलग क्षेत्रों के बीच का एक गलियारा है, ठीक है। तो वहां पे वो मूवमेंट होता है, that's why वो हमेशा नहीं मिलते, लेकिन कभी-कभी उसमें मूवमेंट देखा गया है, इसलिए हम इसे टाइगर रिजर्व बना रहे हैं।
अब जहां पे टाइगर रिजर्व बनाया जाता है, जहां पे भी टाइगर है, तो चूंकि ये अम्ब्रेला स्पीसीज है, आज हम कवर करेंगे भी अम्ब्रेला स्पीसीज को। जैसे अम्ब्रेला से है ना, अम्ब्रेला से जैसे आपको प्रोटेक्शन मिल जाता है धूप और पानी से, बारिश से, वैसे ही जिस क्षेत्र में भी क्या है आपका टाइगर रहेगा, उस क्षेत्र में बाकी फ्लोरा और फौना, वनस्पति जंतु को क्या मिलती है, सुरक्षा या प्रोटेक्शन मिल जाता है, जिसके कारण वहां की बायोडाइवर्सिटी बढ़ती है। ठीक है, बाकी आगे बात करेंगे। तो यहाँ पे याद रखिएगा चौथा नंबर का जो टाइगर रिजर्व उत्तर प्रदेश का चित्रकूट जिला है, चित्रकूट है भाई, चित्रकोट नहीं है। चित्रकोट तो हमारे क्या है छत्तीसगढ़ में है, वो जो आप वाटरफॉल की बात करते हैं, ये चित्रकूट है। ठीक है, जनरली जो राम भरत मिलन वाली जो बातें आप स्टोरी वगैरह पढ़ते हैं, है ना, बेसिकली वो काफ़ी आप हमारे सांस्कृतिक दृष्टि से, है ना, आध्यात्मिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण जगह भी है। तो चित्रकूट वाला जो क्षेत्र एक्चुअल में ये बुंदेलखंड वाला है ना, बुंदेलखंड बघेलखंड वाले एरिया से वो क्या सटा सटा हुआ है। तो ये जो है बेसिकली आपका ये चित्रकूट एरिया है और वहां पे रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये अभी अधिसूचना को मंजूरी मिली है। अभी आपकी ऑप्शन में केवल अभी मान लो कल या परसों आपको एग्जाम ले लिया जाए तो हो सकता है फिफ्टी फोर्थ नहीं दिखे, आपको फिफ्टी थ्री ही दिखेगा, लेकिन जब ऑप्शन में आएगा फिफ्टी फोर्थ नंबर का ऑप्शन होगा तो हो सकता है कि अब अधिसूचना जब मंजूरी मिल गई है, फाइनली एक कंक्लूजन के आधार पर हम अगर फिफ्टी फोर वो पूरी जो है उसकी जो शर्तें पूरी की जा चुकी होंगी तो फाइनली हम उसे टिक कर सकते हैं। अभी के हिसाब से फिफ्टी थ्री ही करना है क्योंकि ये अधिसूचना को मंजूरी मिली है और भी बहुत सारे इसमें ऑफिशियल जो है प्रोसीजर्स होते हैं, पूर्णतः ये हो जाएगा। तो उसके बाद हम देखते हैं कि ये चौथा टाइगर रिजर्व को भी आप देखेंगे, हालांकि आंसर में फिफ्टी फोर होगा तो चौवन करेंगे तो उसके आधार पर ये आप डेफिनेटली उसका तर्क दे सकते हैं। ठीक है, तो आपको फिफ्टी फोर्थ नंबर का टाइगर रिजर्व याद रखना है, Ranipur wild life sanctuary. Option में जो दिया होगा अकॉर्डिंगली आपको टिक करना होगा। दोनों तो कभी नहीं देगा क्योंकि ये नया चीज आया है तो नया चीज के बारे में ही देगा, या तो ओल्ड चीजें पूछेगा, या तो तिरपन देगा या तो चौवन देगा। ठीक है, इसमें कंफ्यूजन वाली बात नहीं होनी चाहिए। तिरपनवा नंबर का कौन था आपको पता है, गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, गुरु घासीदास नेशनल पार्क जो छत्तीसगढ़ के उत्तरी भाग में है, कोरिया क्षेत्र में है, आपको पता होगा। और वहां पे तमोर पिंगला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, आपको पता होगा। और उसी से सट के मध्य प्रदेश वाले में संजय गांधी नेशनल पार्क है, ये भी बात है आपको मालूम होगी। तो ये गुरु घासीदास नेशनल पार्क वाला वो क्षेत्र है, वो तिरपनवा नंबर का टाइगर रिजर्व है। याद रखिएगा कि जो, जो है आपका रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है उसका जो सबसे इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा वहां पे एक भी बाघ नहीं है, जो मैं पहले बता रहा था, लेकिन एनटीसीए के अनुसार ये महत्वपूर्ण गलियारा है, महत्वपूर्ण एरिया है जहां पे टाइगर का क्या है मूवमेंट होता है। तो ये बुंदेलखंड राज्य का, बुंदेलखंड क्षेत्र का, पहला ऐसा क्या है, टाइगर रिजर्व है। ठीक है, ये बातें ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ें, आगे बढ़ते हैं हम एक और इंपॉर्टेंट कंटेंट की ओर जो बेहद इंपॉर्टेंट है, कह सकते हैं आज के सेशन का सबसे इंपॉर्टेंट कंटेंट में से ये सेकंड लेवल पे आप कह सकते हैं। तो क्या है देखिए भाई, इसकी बात क्या इंपॉर्टेंट है, तो आप देखेंगे कि जो Environmental लेवल पे या पर्यावरणीय स्तर पर जो हमारे लक्ष्य डिसाइड किए जाते हैं, तो वो जो लक्ष्य डिसाइड किए जाते हैं उनमें से ये जो लक्ष्य है आपका, है ना, ये जो लक्ष्य है पर्यावरण के प्रति, तो उसमें पॉल्यूशन को यहाँ पे एंगल को शामिल किया गया है। यहाँ पे जितने भी पॉल्यूटिंग एजेंट है यानी कि प्रदूषक हैं, इन प्रदूषकों को पहले तो हमको चिन्हित करना है कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो प्रदूषण के कारक हैं, जिसके कारण एयर पोल्यूशन होता है और हम ब्रीदिंग यानी सांस लेते हैं तो ह्यूमन बीइंग को प्रॉब्लम होती है, इवन बाकी एनिमल्स बाकी चीज़ों को भी इसमें प्रभाव पड़ता है। तो स-, पहली बार वर्ष 2019 में, ध्यान दीजिएगा बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है। सबसे पहले याद रखिएगा एनसी है ना, एनसीएपी है ना, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम, राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम। ये कार्यक्रम कब स्टार्ट किया गया? 2019 में स्टार्ट किया गया। किसके द्वारा? पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा, ठीक है। तो एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा शॉर्ट में कहूं तो इसे चालू किया गया था, स्टार्ट किया गया था, जिसमें कि आने वाले, आने वाले 5 वर्षों में, नेक्स्ट 5 इयर्स में हम, यानी कि 19 में चालू हुआ है तो 19 से आप 5 साल जोड़ दोगे तो 24 हो जाएगा। यहां तक हमको पॉल्यूशन का लेवल 20 से 30% तक कमी का लक्ष्य रखा गया था। अब सुनते चलिए, यहाँ पे 19 में लॉन्च और 5 साल तक उसे क्या है, 20 से 30% पॉल्यूशन का लेवल डिक्रीज करना था। ऐसे शहर जो नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम के तहत आते हैं केवल वही सिटीज को। अभी जितने भी मेट्रो सिटीज होते हैं खासकर वही कंट्री है, वही सिटीज हैं, वही शहर हैं, ठीक है। और अब जो है उसका लक्ष्य को संशोधित कर दिया गया, चेंज कर दिया गया है। अब वो जो ईयर है 2026 तक बढ़ा दिया गया है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है, ये जो 20 से 30% था इसे अब क्या है 40% कर दिया गया है। तो क्लियर हो गया, 24 तक 20 से 30%, तो 2 साल बाद और बढ़ा दो 26 तक 40% तक, 2026 तक 40% तक का पोल्यूशन का लेवल जो है कम करना पड़ेगा। 40% की कमी दर्शाई जानी आवश्यक है। अब इसमें जो बेस ईयर माना गया था, आधार वर्ष माना गया था, जहां से हमको काउंट करना था, वो था 2017। और इसमें बेसिकली क्या बातें को शामिल करना था, इसमें शामिल ये करना था जो हमारे कणिकीय पदार्थ हैं, पार्टिकुलेट मैटर हैं, जिनका साइज क्या होते हैं, है ना, अ, 10 माइक्रोमीटर तक होता है, माइक्रो सेंटीमीटर तक होता है। तो यहाँ पे याद करते हैं कि PM10, particulate matter 10 और पार्टिकुलेट मैटर 2.5 ही उससे भी छोटा है।
तो इन पार्टिकल ये जो बहुत ही डेंजरस होते हैं, ये क्योंकि सॉलिड होते हैं और बहुत ही माइन्यूट होते हैं। आप देख रहे हैं कि पर्टिकुलेट मैटर 10 और पर्टिकुलेट मैटर 2.5, तो इतने छोटे होते हैं। इनमें क्या है, आपको पहले ये जो टारगेट रखा गया था बेसिकली इसको ज़्यादा फोकस किया गया था। अब इसको ही खासकर ध्यान में रखना है कि 20 से 30% की कमी दर्शाई गई थी, अब उसे क्या है 40% तक कम करना है क्योंकि ये बहुत डेंजरस है। ठीक है, ये बातें आप सभी को क्लियर हो गई। तो ये कणिकीय पदार्थ की मात्रा को कम करना ये हमारा टारगेट था। वैसे एक, एक नाम तो सुने ही होंगे आप कि, आ, जो है वायु प्रदूषण नियंत्रण एवं संशोधन एवं नियंत्रण अधिनियम, है ना, ये बातें आप तो सुनी होगी, ये एक्ट के बारे में सुना होगा, या एयर पोल्यूशन एक्ट या और वाटर पोल्यूशन एक्ट। सबसे पहले आप उस एक्ट से रिलेटेड कुछ बातें समझिए, तब आपको यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग सा फैक्ट मैं आपको बताऊंगा जो आपको एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा, है ना। तो ये बातें पहले कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। तो पहली बार भारत सरकार के द्वारा पहली बार, है ना, एयर क्वालिटी मैनेजमेंट के लिए ये इनिशिएटिव लिया गया है। इससे पहले केवल एक्ट के भरोसे हम थे, अब ये क्या है, अलग-अलग लेवल पर हम यहाँ पे इसे क्या है, आ, रेगुलेट कर रहे हैं, इसे चला रहे हैं या फिर इसे क्या कर रहे हैं, क्रियान्वित कर रहे हैं। इसमें बहुत सारे ऐसे भी सिटीज हैं जो एनसीएपी के तहत नहीं आते, तो ये क्या है, गैर प्राप्ति वाले शहर हो गए, ठीक है, जहां पे वहां पे अपना जो पोल्यूशन का लक्ष्य है उनका भी अलग-अलग रहा होगा, ठीक है, लेकिन हमको वहां उद्देश्य की बातें नहीं करनी है, हमको बात करनी है इसको एनसीएपी को। तो इसमें ती-, 20-30 से लेकर हमारे पास 40 तक पहुंच गया है। अब यहाँ पे एक बात समझिए कि इस इमेज में देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सा फैक्ट ल-, डला हुआ है। वो क्या है कि यहाँ पे पहला वर्ड दिया हुआ है NAAQS। ये क्या है भाई? भाई जो एयर पोल्यूशन एक्ट बना था ना, तो उसमें केवल, अ, जो है उन चीजों को शामिल किया गया था जो बहुत ही डेंजरस प्रकार के या बहुत सारे प्रकार के कारकों को शामिल किया गया था। अगर इसकी संख्या देखें तो 12 प्रकार के प्रदूषकों को शामिल किया गया था। बाद में स्वच्छ भारत मिशन आया। स्वच्छ भारत मिशन के द्वारा बाद समय जो है वो जो NAAQS जो है, है ना, उसका फुल फॉर्म अभी देखेंगे और इसके बारे में भी जानेंगे। तो उसमें जो 12 है उसमें केवल 8 को लिया गया और AQI बनाया गया। AQI का मतलब एयर क्वालिटी इंडेक्स। तो यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे जो N A, N double A Q S की बात जब कर रहे हैं, प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम 1981 के तहत हम देखते क्या है, CPCB नाम का, अ, जो गठन किया गया था, वो ऐसे, ऐसे देखा जाए CPCB का गठन कैसे हुआ था, मैं थोड़ा लिंकअप बता देता हूं ताकि चीजें बेहतर से क्लियर हो। देखो सबसे पहले 1974 में, I think ये विजिबल है, चलो 1974 में क्या है, वाटर पोल्यूशन एक्ट आया था, ठीक है, 1974 में वाटर पोल्यूशन एक्ट आया था। उसके बाद देखते हैं कि 1981 में क्या आया था, वो आया था एयर पोल्यूशन एक्ट आया था।
एयर पोल्यूशन एक्ट आ गया था। उसके बाद देखते हैं कि इस समय 1974 में ही क्या है, सीपीसीबी का गठन कर दिया गया था। इसके साथ ही सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, ठीक है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का गठन उसी समय कर दिया गया था। अब देखा गया भाई एयर पोल्यूशन भी होता है, एयर पोल्यूशन के लिए तो एक्ट ही नहीं बना है, तो हम नया एक्ट बनाए, उसे हम कहते हैं air pollution prevention and control act, है ना। तो एयर पोल्यूशन एक्ट जब बना 1981 में, तो एयर पोल्यूशन के द्वारा सीपीसीबी के द्वारा क्या है, वो 12 कारकों को शामिल किया गया था जो प्रदूषण के लिए क्या है, आपके लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये आप देख रहे हैं, आप ये सोचेंगे इतना लंबा इसे कैसे याद करेंगे, बिल्कुल घबराइए मत, मैं आपको लर्न करा देता हूं अभी, ठीक है। तो याद रखना ये 12 पॉल्यूटिंग एजेंट है। और उसके बाद स्वच्छ भारत जब मिशन आया ना, तो उसको घटा के क्या है, 8 कर दिया गया AQI में। मतलब ये पोल्यूशन पॉल्यूट जो पॉल्यूटेड है या जो पॉल्यूटिंग एजेंट है उसको बाहर नहीं किया गया, कहने का मतलब उसको जो है साइड में रखा गया, केवल 8 को मुख्यतः गिना गया कि किसी भी सिटी में अगर AQI जानना है, एयर क्वालिटी इंडेक्स में जानना है, खासकर सभी जो जिला मुख्यालयों में ये दिख जाएगा आपको, वहां पे AQI लगा होता है, डिजिटल मीटर लगा होता है जिसमें कि वो 8 पॉल्यूटिंग एजेंट को शामिल किया जाता है। तो इसे मैं आपको लर्न करा देता हूं। चलिए, आपको प्रीवियस क्लास में भी मैंने बताया था AQI के बारे में, थोड़ा सा आज दूसरी एंग-, दूसरे एंगल से पढ़ते हैं। तो देखिए, जब हमारे पास AQI की बात करते हैं तो एक काम करिए, यहाँ पे एक ऐसा क्या है, आप पाई चार्ट बना लीजिए। इसके बाद इसको क्या है, 4 तरीके से इस पर डिवाइड कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे 2 और ऐड हो जाएगा, 4 2 6 हो गया, फिर 6 2 8 हो गया, इस प्रकार हो गया, 8 हो गया, ठीक है। अब इसे याद करने का तरीका ऐसा है, जितने भी ऑक्सीजन वाले को पहले लीजिए, ऑक्सीजन वाले पॉल्यूटिंग एजेंट जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड है, ठीक है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, 2 हो गया। उसके बाद देखते हैं हमारे पास क्या आता है, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, ये तीसरा हो गया। उसके बाद देखते हैं ओजोन आ गया, क्योंकि ओजोन क्या है, स्मग बनाने में हेल्प करता है, ठीक है, ये हो गया आपका ओजोन। उसके बाद आपको याद रखना है क्या है, अमोनिया को याद रखना है NH3, उसके बाद लेड को याद रखना है, उसके बाद 2 बार PM लिख दो भाई, PM इधर और PM इधर, ठीक है। तो PM ये आपका 10 हो गया और ये PM क्या हो गया, 2.5 हो गया। तो ये हो गया भाई आपका AQI। तो ये AQI को आप समझ में आ गया, 8 पॉल्यूटिंग एजेंट है। ये प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस में आ, ये पूछा भी गया है अलग-अलग स्तर पर, AQI में कौन से पॉल्यूटिंग एजेंट को शामिल किया जाता है, कौन से को नहीं किया जाता है। यूपीएससी स्तर तक भी इससे प्रश्न गारंटीड बनते हैं, क्योंकि डायरेक्टली हो, इनडायरेक्टली हो, सेंटेंस फॉर्म में हो, फैक्चुअल हो, यहाँ से प्रश्न पूछे गए हैं और पूछे जाते रहेंगे भी, क्योंकि पॉल्यूशन बेहद ही सेंसिटिव मैटर बन चुका है अभी भारत के लिए, ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। अब यदि मैं बात करूं ये AQI है तो 8 तो आप लिख ही चुके हो, ये 8 ऑलरेडी लिख लो भाई आप। तो 8 के बाद क्या है, आपको 4 जोड़ना है।
तब क्या हो जाएगा, टोटल क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। तो चार क्या है, तो चार को मैंने यहाँ पे रेड कर दिया है। बेंजीन से रिलेटेड देखो, बेंजीन और बेंजोपायरीन या पायरेन, बेंजीन और बेंजोपायरीन, उसके बाद देखते हैं आर्सेनिक और निकल, तो आर्सेनिक का एस, निकल का एन आई, ठीक है, और यहाँ पे क्या है, बेंजीन लिख दो, है ना, तो बेंजीन बी से रिलेटेड दो चीजें हो जाएंगी, बेंजीन और बेंजोपायरीन और आर्सेनिक और निकल। तो आठ को आपको ए क्यू आई पहले से मैंने तरीका बताया, उसमें चार जोड़ना है, तो बेंजीन से रिलेटेड दो और आर्सेनिक और उसके बाद देखते हैं निकल। इस प्रकार आठ प्लस चार बारह हो गया। तो ये बातें आपको याद रखनी होगी। क्या आप सफर के बारे में जानते हैं? सफर क्या है? सफर भी एक ऐसा इंपॉर्टेंट ऐप है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। देख लेते हैं भाई क्या है। देखो यहाँ पे अब मैंने कंपैरिजन कर दिया तीन चीजों का, ये कंपैरिजन को समझिए। हमारे पास है ए क्यू आई और हमारे पास है सफर और हमारे पास है क्या है, N A A Q S. तो अब बात आती है सफर का फुल फॉर्म क्या है। देखो सफर जो है इंट्रोड्यूस किया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस, ठीक है, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा इसे लॉन्च किया गया था, है ना। ये नेशनल जीएस में पूछा जाने वाला बेहद इंपॉर्टेंट कंटेंट है। सफर का फुल फॉर्म देखिए, system of air quality and weather forecasting and research, ठीक है, एस ए एफ ए आर। तो एस ए है ना, S A F A R, ठीक है, ये वेदर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे system of air quality and weather forecasting and research, ठीक है, ये सफर का फुल फॉर्म है। थोड़ा डिफिकल्ट जरूर है, लेकिन एक बार लॉजिक लगाओगे तो एयर क्वालिटी भी है एंड वेदर फोरकास्टिंग भी है, मतलब मौसम का पूर्वानुमान भी है, ठीक है, एंड रिसर्च और अनुसंधान, ठीक है। उसके बाद देखते हैं N A N A A Q S की बात जब करते हैं तो national ambient air quality standard, ठीक है, national ambient air quality standard, और हिंदी वाले अगर लिखेंगे तो इधर इसका हिंदी लिखा हुआ है, ठीक है, प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम, ठीक, ये बातें क्लियर हो गई। तो आपको यहाँ पे सिंपल सी बातें याद रखनी। अब ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, देखो ये क्या है आपका सीपीसीबी के द्वारा लॉन्च किया गया था, सीपीसीबी के द्वारा लॉन्च किया गया था, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा। और ये कब बना था मैंने बताया, ये तो बना था तब जब हम वाटर पोल्यूशन एक्ट बनाए थे, उसके बाद एयर पोल्यूशन एक्ट भी लाया गया लाया गया। तो ये एक्चुअल में सीपीसीबी का इनिशिएटिव था जिसमें बारह प्रकार की पोल्यूटेंट को शामिल किया जाता है। इसके बाद आता है ए क्यू आई, जिसे हम पढ़ ही चुके थे। अब ए क्यू आई देखो यहाँ पे ये एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा इनिशिएटेड है। जब हम स्वच्छ भारत मिशन जब लॉन्च किया गया वर्ष दो हज़ार चौदह में, तब उसके बाद बना है कौन सा है ये एयर क्वालिटी इंडेक्स। तो एयर क्वालिटी इंडेक्स यहाँ पे याद रखेंगे, स्वच्छ भारत मिशन के द्वारा बाद जब हुआ दो हज़ार अभियान जो चालू हुआ, मिशन चालू हुआ दो हज़ार चौदह के बाद से बना, तो ये एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा इनिशिएटेड है। अब आप ये कहेंगे ये भी तो एनवायरमेंट मिनिस्ट्री से रिलेटेड है, हाँ है, लेकिन यहाँ पे उससे लेकर पहले से ही एक्ट या अधिनियम पहले चले आ रहे थे।
उस एक्ट के तहत ये सीपीसीबी का गठन किया गया था, है ना, 1974 में। और इसके बाद उसी से क्या है, इसका नियंत्रण एवं उसका जो रेगुलेशन नियमन किया जा रहा था। लेकिन ये तो वर्ष 2014 के बाद से इनिशिएटेड है और AQI में आप देखते हैं वो 8 पॉल्यूटेंट है इधर और इधर क्या है 12 पॉल्यूटेंट है। ये बातें आप सभी को याद रखनी है जो आपके एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कभी आपको कुछ ऐसे राइटिंग का कंटेंट भी मिलेगा तो ये सभी चीजें आप लिख सकते हैं छोटे से टेबल के फॉर्मेट में। अब देखिए बहुत इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है आप सभी के लिए, आज का एक पिक्टोरियल फैक्ट है कह सकते हैं। पिक्टोरियल फैक्ट में क्यों कह रहा हूं, क्योंकि इससे रिलेटेड कुछ बातें हम पहले की क्लास में डिस्कस कर चुके थे, है ना। तो यहाँ पे देख रहे हैं इधर क्या है, टाइगर। बहुत सारे स्टूडेंट को ये दिक्कतें होती हैं कि बाघ और शेर में अंतर नहीं मालूम, तेंदुआ और आपके कहते हैं चीता में अंतर मालूम। तेंदुआ चीता के बारे में पिछले क्लास में हमने अंतर पढ़ा भी था, लेकिन आपको यहाँ पे कुछ मैं दूसरे एंगल से इस इमेज को आपके लिए लेकर आया हूँ। देखिए ये है बाघ यानी कि टाइगर, ये है आपका देखते हैं बब्बर शेर या लायन या शेर या सिंह कह सकते हैं। और इधर की बात करते हैं, यहाँ पे देखिए ये जो डॉटेड डॉटेड जो है आपके पूरे माउथ तक होती है, और यहाँ पे जो ब्लैक स्ट्रिप होती है वो जिसमें नहीं होती है, और ये डॉटेड डॉटेड ही होता है पूरा फेस तक, उसे हम तेंदुआ या लेपर्ड कहते हैं। और ऊपर देख रहे हैं ये है आपका चीता, जिसे हाल ही में हमने देखा कि कूनो पालपुर नेशनल पार्क में हम अफ्रीकन यानी कि नामीबिया से लाए गए चीता को फाइनली भारत में बसाया गया है, ठीक है, ताकि भारत में जो विलुप्त चीता है फिर से इसकी वापसी हो सके, ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। तो आपको मुझे आज ये बताना है कि, यानी मैं आपको ये बताने वाला हूं कि ये जो आपका चार एनिमल देख रहे हैं या चार टाइप देख रहे हैं, इन सब को कहा जाता है अम्ब्रेला स्पीसीज। जैसे मेरे पास भी यहाँ पे अम्ब्रेला है, तो ये अम्ब्रेला की जैसे बात करते हैं, ये अम्ब्रेला में क्या होता है, इतनी सारी चीजें क्या प्रोटेक्ट हो जाती हैं। तो प्रोटेक्शन हमको दो चीजों से मिल रहा है, किससे मिल रहा है आपको, आपके सनलाइट से भी मिल रहा है, और दूसरा क्या है आपके that is बारिश से भी मिल रहा है। तो ये जो अम्ब्रेला है, जिस भी एरिया में ये खड़े हो गए या जिस भी एरिया में फॉरेस्ट, जिस एरिया में ये मिल गया, उस एरिया में हम देखते हैं कि बाकी सभी चीजें प्रोटेक्ट हो जाती हैं। जैसे अम्ब्रेला से हमको बारिश और धूप से बचाव मिलता है, सेम ये एनिमल जिस एरिया में भी मिलेगा उस एरिया के फ्लोरा और फौना यानी वनस्पति और जंतु को प्रोटेक्शन मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि जिस एरिया में ये पाए जाएंगे उस एरिया में जो ग्रेजिंग एनिमल है, चराई करने वाले एनिमल है, वो नहीं जाते, क्योंकि वो शिकार बन सकते हैं इन सबका। पॉइंट नंबर वन, अगर वहां पे ग्रेजिंग एनिमल चराई करने वाले जानवर नहीं जाएंगे तो उस एरिया की साग पत्ती या जो पेड़ पौधे हैं वो अच्छे से ग्रो करेंगे।
और अच्छे से ग्रो करेंगे तो वो क्या है, वहां पे फ्लोरा की यानी कि वनस्पतियों की जो है प्रजातियां बढ़ेंगी, ज्यादा फलेंगी फूलेंगी। उसका फायदा क्या होगा, वो तो उत्पादक हैं, वो तो क्या है, प्रोड्यूसर हैं, उत्पादक है। All green plants are the producer, सभी हरे पौधे उत्पादक हैं। तो ठीक है, वहां पे ग्रेजिंग एनिमल तो नहीं गए, लेकिन वो जो प्रोड्यूसर जब बढ़ा, उसको खाने वाले पेड़ पे रहने वाले दूसरे एनिमल्स को फायदा हो गया, जैसे मंकी, जैसे चिड़िया या जैसे दूसरे और एनिमल। और ये एनिमल का शिकार कभी भी ये आपके, अ, लाइक टाइगर, लायन वगैरह नहीं करते। बर्ड का शिकार करते हैं क्या? नहीं करते। इवन बंदर का भी नहीं करते, वो अनफॉर्चुनेटली सामने आ जाए अलग बात है, लेकिन वो तो पेड़ों में रहते हैं। और आपने वो वीडियो देखा भी है, परेशान करते रहता है मंकी ये टाइगर को, ठीक है। तो ये बातें समझ पा रहे हैं। तो आप वहां पे उस एरिया में फ्लोरा यानी वनस्पति का प्रोटेक्शन समझ आ रहे हैं। दूसरी बात यह है कि यहाँ पे जब वो चीजें बड़ी हो जाएंगी तो उस एरिया में ज्यादा फॉरेस्ट की डेंसिटी बढ़ जाएगी। डेंसिटी बढ़ेगी तो क्या है, जो छोटे-छोटे एनिमल, कीड़े मकोड़े, बटरफ्लाई और बाकी सब एनिमल्स जो हैं और जो बहुत अच्छे से ग्रो कर लेते हैं, उसके कारण यदि वहां पे फ्लावरिंग हुई, यहाँ पे पौ-, ज्यादा पौधे यहाँ ग्रो किए, बहुत सारे फ्लावर्स आए, तो आपके भौरे, आपकी बटरफ्लाई और ये सब आते हैं। और वो याद करिए, वो और बर्ड्स भी आए, तो ये सब क-, काम क्या करते हैं, पॉलिनेशन का यानी परागण का काम करते हैं, ताकि क्या है उनकी जो वैरायटी है बढ़ जाती है। तो इसका फायदा देखिए, एक एनिमल के कारण कितनी सारी चीजें आपको फायदा पहुंचा रही है, ठीक है। तो ये जितने भी स्पीसीज होते हैं ये कहलाते हैं आपकी अम्ब्रेला स्पीसीज या अम्ब्रेला प्रजाति। अच्छा, यहाँ पे फौना को यानी कि वन, अ, जंतुओं को, बाकी जंतुओं को क्या फायदा है भाई, जिनका शिकार ये अम्ब्रेला स्पीसीज नहीं करते उनकी पॉपुलेशन बढ़ जाती है। अब किसी एरिया में बायोडाइवर्सिटी बढ़ने के ऐसे कई सारे फायदे हैं, ठीक है। वो फायदों के कारण जो है गवर्नमेंट या ग-, एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ज़्यादा फोकस कर रही होती है कि क्यों ना ऐसी चीज़ों को बसाया जाए। और ये आपने जो सुना क्या है, रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एक ऐसा सेंचुरी जहां टाइगर ही नहीं है और टाइगर रिजर्व बनाया जा रहा है। तो क्यों बनाया गया, अब आपको समझ में आ रहा होगा, क्योंकि वहां पे वो टाइगर का गलियारा था। अगर वो गलियारा यानी कॉरिडोर है तो वहां पे टाइगर का मूवमेंट है। तो अगर हम देखते हैं आने वाले समय में टाइगर रिजर्व बना देंगे तो वो जो एरिया है हो सकता है टाइगर का हैबिटाट बन जाए, जिसके कारण बाकी फ्लोरा फौना को फायदा पहुंचे। I hope ये सभी बातें आप ग्रास्प कर पाए होंगे, समझे होंगे, है ना। बाकी प्रीवियस सेशन में भी हमने इसे डिस्कस किया था। यही था आज का फैक्ट है भाई, अम्ब्रेला स्पीसीज अलग समय से लिख नहीं रहा हूं, ये बातें रिपीट हुई हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं आज का ट्रिक।
आज का ट्रिक मैं क्या बताऊं बताइए आपको, आप अपने सजेशन दे भी सकते हैं कि आपको ट्रिक किससे चाहिए, फिजिक्स से चाहिए, केमिस्ट्री से चाहिए, बायो से चाहिए, Environment से चाहिए या टेक्नोलॉजी से चाहिए, है ना। फॉर्चुनेटली मेरे पास कुछ ऐसे ट्रिक्स हैं, मुझे आपकी हेल्प करके बहुत खुशी होगी। अगर आपको अपनी कुछ रिक्वायरमेंट है, कहीं पे आप फंस जाते हैं, डाउट में पड़ते हैं, तो आप ज़रूर भेजिए कमेंट बॉक्स में, ताकि आपको मैं वो ट्रिक शेयर कर सकूं। और एक को फ़ायदा पहुंचाना मेरा उद्देश्य नहीं है, मेरे से जुड़ा या Competition Community से जुड़े हुए हर स्टूडेंट को के प्रति मेरा उतना ही क्या है, ऑनेस्ट ड्यूटी है कि उन सभी को फ़ायदा हो, ताकि आप एग्ज़ाम में विदाउट एनी कंफ्यूजन बहुत अच्छे से परफॉर्म कर पाएँ, कभी कंफ्यूज ना हो, क्योंकि एक क्वेश्चन सही करना या एक क्वेश्चन गलत करने से आपकी रैंकिंग में हज़ारों का डिफरेंस आ जाता है। ठीक है, तो ये बात याद रखिएगा। चलिए एक छोटा सा ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। आपको काउंटिंग आती है, गिनती 5 तक गिनती आती है, तो आप सोच रहे हैं ये कौन सी बड़ी बात है, नहीं, मैं कह रहा हूँ ग्रीक वाली गिनती। ठीक है, ग्रीक वाली गिनती आपको यहाँ पे मैं बताता हूँ। ठीक है, आपने ये नाम तो बड़ा सुना होगा, अल्फा बीटा गामा। तो एक्चुअल मैं कहूँ 1 2 और 3, 1 2 3 होगा। मैं 4 भी कह सकता हूँ, 5 भी कह सकता हूँ। उसके बाद आता है डेल्टा, उसके बाद आता है एप्सिलॉन। ठीक है, तो 1 2 3 4 इस प्रकार ये गामा है। ठीक है, तो यहाँ पे इसको ग्रीक में कहा जाता है, ग्रीक का जो अल्फाबेट है यहाँ पे हम देखते हैं ग्रीक का अल्फाबेट जो 24 अल्फाबेट होते हैं, तो उसमें देखते हैं कि alpha beta gamma delta epsilon और भी आता है। ठीक है, थीटा बीटा थीटा जीटा है ना, लोटा, ये सब चीज़ें आती हैं, इवन लोटा भी आता है ना, don't worry. ठीक है, तो ये सब चीज़ें आती हैं। और आपने ओमेगा का नाम सुना होगा, आप जो है रो का नाम सुना होगा, ये सब क्या है, उसे 24 अल्फाबेट के अंतर्गत आ जाते हैं। तो मैं आज आपको क्या बताने वाला हूँ, जो बायोलॉजी में 3 इंपॉर्टेंट हार्मोन्स होते हैं ना, क्या होता है, एक ग्लैंड होता है अग्नाशय ग्रंथि, है ना, यहाँ पे अग्नाशय, ये अग्नाशय, ठीक है, अग्नाशय ग्रंथि होती है, अग्नाशय पैंक्रियास ग्लैंड होता है। एक तो ये कहा जाता है, इसे मिश्रित ग्रंथि कहा जाता है, मिक्स ग्लैंड कहा जाता है। भाई ऐसी ग्लैंड, ऐसे ग्लैंड जो अपने जो सीक्रेशन या स्रावण को किसी नलिकाओं में बहता, बहता मतलब फ्लो कराते हैं, तो उसे हम एंजाइम कहते हैं। तो यहाँ पे पैंक्रियास से एंजाइम भी निकलता है, वो एंजाइम का नाम मैं पहले बता चुका हूँ, ACTL से। ठीक है, क्या है ACTL समझ लेंगे थोड़ा सा। और दूसरा ये हार्मोन भी निकालता है भाई, हार्मोन का नाम क्या है यहाँ पे देखते हैं। तो पहला आपको याद रखना है क्या है आपका, that is कि ग्लूकेगॉन, इंसुलिन और तीसरा है सोमैटोस्टैटिन।
अग्नाशयी रस को पूर्ण पाचक रस कहा जाता है, कंप्लीट डाइजेस्टिव जूस कहा जाता है, क्योंकि ये एमाइलेस, काइमोट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन और लाइपेस, ये चार प्रकार की चीजें हार, आ, आ, एंजाइम का सीक्रेशन करता है, जहां पे एमाइलेस कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, काइमोट्रिप्सिन और ट्रिप्सिन प्रोटीन का करता है और लाइपेज फैट का करता है। तो तीनों प्राथमिक पोषक तत्व, तीनों क्या है, प्राइमरी न्यूट्रिएंट आपका कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट का डाइजेशन करने के कारण इनको पूर्ण पाचक रस कहा जाता है। और दूसरा मैंने कहा कि इसे मिक्स ग्लैंड या मिश्रित ग्रंथि इसलिए कहते हैं क्योंकि ये क्या है, ग्लूकोज, सॉरी, एंजाइम के साथ साथ हार्मोन का भी सिक्रेशन करता है। तो ये जो हार्मोन है क्या है, ग्लूकेगॉन, इंसुलिन और सोमैटोस्टैटिन, सोमैटोस्टैटिन, ठीक। तो याद रखिएगा हमारे पैंक्रियास में एक ऐसा आइलैंड मिलता है, एक ऐसा एरिया मिलता है, एक ऐसा द्वीप मिलता है जिसे कहा जाता है लैंगरहैंस की दीपिका। क्या कहा मैंने? लैंगर, लैंगरहैंस की दीपिका या आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, ठीक है। तो आइसेट्स, आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस या लैंगरहैंस की दीपिका, यानी एक आइलैंड है कह सकते हैं, इस प्रकार सेल्स का समूह है। उसमें तीन टाइप के सेल होते हैं, अल्फा, बीटा और गामा। तो हम अल्फाबेटिकली भी चलें, अल्फा बीटा गामा, तो यहाँ पे देख रहे हैं कि हम इसके सीक्वेंस में देखते हैं, तो इसका सीक्वेंस, करेक्ट सीक्वेंस क्या है, पहले अल्फा आता है, फिर बीटा आता है, फिर गामा आता है, फिर डेल्टा आता है, फिर एप्सिलॉन आता है। जैसे हम काउंटिंग करते हैं एक दो तीन चार पाँच, या आपका A B C D E F G जैसे करते हैं, जेड तक जाते हैं, तो उसका एक सही सीक्वेंस होता है ना। तो सेम इसका सीक्वेंस ऐसा है, पांच तक मैं केवल बताया हूं आपको। तो आपको समझना ये है, कई बार कंफ्यूजन ये होता है, मैं बहुत सारा लंबा चौड़ा चौड़ा प्रवचन दे दिया, लेकिन आपको इसमें सामान्य बातें ये समझनी है कि तीन प्रकार के जो आपके हार्मोन्स होते हैं, कई बार कंफ्यूजन क्या होता है भाई कौन सा अल्फा सेल से, कौन सा बीटा सेल से, कौन सा कहाँ से। तो पहले हमको यहाँ नीचे वाली चीजें तो भूल ही जानी है, क्योंकि आपको तीन प्रकार के सेल है। तो अल्फा आपके ग्लूकेगॉन से होता है, बीटा आपके बीटा सेल से इंसुलिन सिक्रेट होता है, और यहाँ पे गामा से क्या होता है, सोमैटोस्टैटिन सिक्रेट होता है। ये बात समझ में आया? अब इसको पहचानना कैसा है, देखो अल्फाबेटिकली में चलो तो ए से लेके जेड तक चलिएगा तो क्या आता है, A B C D E F G, तो जी पहले आया, एच के बाद आई, ये हो गया, उसके बाद एस तो बाद में आ रहा है। तो ये भी अल्फाबेटिकली चल रहा है, ये भी अल्फाबेटिकली चल रहा है, तो आपको लॉजिक ये लगा लेना है भाई हम बिल्कुल कहीं मिस्टेक होने के चांसेस ही नहीं छोड़ रहे हैं।
ये भी सही सीक्वेंस में है तो ये भी सही सीक्वेंस में। अब आपको पता है कि ग्लूकेगॉन क्या करता है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट, कन्वर्ट करता है, और इंसुलिन क्या करता है कि ब्लड में हमको पता है, सॉरी ग्लाइको, आपका ग्लूकेगॉन क्या करता है, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में तोड़ता है, और यहाँ पे इंसुलिन क्या करता है, इंसुलिन क्या है, ब्लड में ग्लूकोज का लेवल को मेंटेन करता है। ठीक है, ये बात समझ में आ रही। अगर ये इंसुलिन नहीं हो तो ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा यानी शर्करा की मात्रा बढ़ जाएगी और वो व्यक्ति क्या है, डायबिटीज का पेशेंट बन जाएगा। तो I repeat again कि अल्फा सेल से ग्लूकेगॉन हार्मोन निकलता है जो क्या करता है, आपके ग्लाइकोजन को वापस ग्लूकोज में तोड़ता है जब जरूरत पड़ती है तो। और इंसुलिन का काम उल्टा है, वो क्या करेगा, ग्लूकोज के लेवल को क्या है, मेंटेन करेगा, नियमन करेगा, है ना, नियंत्रित करेगा। ठीक, और आपके इंसुलिन की कमी से डायबिटीज हो जाता है, शुगर, शर्करा या शुगर की जो है डिसऑर्डर हो जाता है। ठीक है, ये बात ध्यान रखना। सोमैटोस्टैटिन क्या करता है, एसिमिलेशन में मदद करता है, स्वांगीकरण में मदद करता है। ये बातें आपको ध्यान रखनी है। स्वांगीकरण किसे कहते हैं भाई, डाइजेस्टेड फूड से जो न्यूट्रिशन मिलता है ना वो ब्लड में मिल देता है, मिल जाता है, तो उसे मिलाने, मिलाता जो है उसे हम अवशोषण कहते हैं, जो आपकी आंत की दीवार के जो माइक्रोविलाई सूक्ष्मांकुर के द्वारा अवशोषित कर लिया जाएगा। ब्लड में तो मिल गया, अब उसे यूज भी तो करना है किसी किसी ऑर्गन को या सेल को, अपनी अपनी कोशिकाओं को। तो कोशिकाओं को या सेल के द्वारा अपनी रिक्वायरमेंट के आधार पर उस न्यूट्रिएंट को यूटिलाइज कर लिया जाना, वो होता है स्वांगीकरण, स्व अंगीकरण, खुद के द्वारा यूटिलाइज कर लेना, एसिमिलेट कर लेना। ये बातें क्लियर हो गई। तो क्रक्स क्या है, ट्रिक क्या मैंने बताया, ये भी अल्फाबेटिकली होता है, ये भी अल्फाबेटिकली होता है। ठीक, I hope ये बातें सभी को समझ में आ गई। चलो अब चलते हैं भाई आगे की ओर। चलो अब आज का सेशन हम समाप्त करेंगे। इससे पहले हम यूपीएससी का एक प्रश्न देख लेते हैं जो अभी 2020 में यूपीएससी में पूछा गया था। आप अपने आप को इस कैपेबल, इतना कैपेबल बनाइए कि सभी स्तर या खासकर आपके सिविल सर्विस स्टैंडर्ड के सभी डिफिकल्ट और मॉडरेट क्वेश्चन भी बिना कोई कंसेप्चुअल एरर के सॉल्व कर पाएँ। तो यहाँ पे आज का जो क्वेश्चन है देखिए, भारतीय अनुपमृग यानी बारहसिंगा जिसे कहते हैं कि उस उपजाति है ना, बारहसिंगा की उपजाति भारतीय अनुपमृग है ना, ये उस उपजाति जो पक्की भूमि पर फलती फूलती है और केवल घास भक्षी यानी कि हर्बीवोर्स है, है ना, कि संरक्षण के लिए कौन सा आ, जो है संरक्षित क्षेत्र प्रसिद्ध है। तो ये एग्जाम में पूछा गया था। ठीक है, क्या पूछा गया था, तो इसका ऑप्शन है देखो, Kanha national park, Manas national park, Mudumalai wildlife sanctuary और ताल छप्पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है याद रखिएगा कान्हा नेशनल पार्क, जहां पे बारहसिंघा और उसकी उपजाति भारतीय अनुपमृग, इसका जो है ये वहां पे एक एंडेमिक स्पीसीज है, उस क्षेत्र की स्थानिक प्रजाति है, उस एरिया की काफी बड़े क्षेत्र में। एक्चुअल में देखा जाए ये मध्य प्रदेश का कहा जा सकता है, क्योंकि जो कान्हा नेशनल पार्क है और इधर सतपुड़ा मैकल रेंज है, तो सतपुड़ा मैकल रेंज तक, है ना, इन क्षेत्रों तक क्या है, ये बारहसिंगा बहुत मिलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। तो इसका सही उत्तर है आपका Kanha national park. Kanha national park famous है टाइगर के लिए, बाघ के लिए, आप सभी को पता होगा। और कान्हा नेशनल पार्क से लेकर देखो उधर कूनो नेशनल पार्क, फिर कान्हा नेशनल पार्क, जैसे कूनो नेशनल पार्क देखते हैं हम, थोड़ा सा वो क्या है महाराष्ट्रियन बॉर्डर पे भी चला जाता है। उसके बाद मध्य प्रदेश में हम देखते हैं कि नेशनल, अ, कान्हा नेशनल पार्क, फिर इधर आप संजय गांधी नेशनल पार्क, फिर इधर गुरु घासीदास दास नेशनल पार्क, अ, छत्तीसगढ़ का। उसके बाद इधर देखते हैं कि, अ, जो झारखंड वाला पलामू वाइल्ड लाइफ, अ, जो है आपका टाइगर रिजर्व, ये सब क्या आपस में जुड़े हुए हैं, यहाँ थोड़ा सा एक गलियारा, एक कॉरिडोर है, तो यहाँ पे मूवमेंट बहुत होता है। इस कारण क्या है, इस क्षेत्र में चीता भी पहले पाया जाता था, जो बा-, अभी जो है 1952 से भारत, भारत में पूरी तरह से एक्सटिंक्ट हो गया, ठीक है, विलुप्त हो गया। ये बातें ध्यान रखनी है। I hope ये सभी बातें आप एंजॉय किए होंगे, समझे होंगे। फिर भी किसी प्रकार का डाउट है तो अपनी क्वेरीज, अपने डाउट डेफिनेटली मुझे भेजिए, मैं ज़रूर आपको रिप्लाई करूंगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, have a nice day.